हेलो दोस्तों, welcome to E education channel. दोस्तों आज जो हम नोटिफिकेशन डिस्कस करने जा रहे हैं इसमें multi profile A grade job है, राइट। और इसमें जो है इंडिया का किसी भी स्टेट का कैंडिडेट अप्लाई कर सकता है। ये उड़ीसा पब्लिक सर्विस कमीशन में रिक्रूटमेंट निकला हुआ है। डिपार्टमेंट है finance, accountant, taxation, administrative service, police service, revenue and corporate office, corporate services, right. इसका एग्जामिनेशन पैटर्न दिखाएंगे हम आपको, सिलेबस, एग्जामिनेशन फ़ीस, सैलरी जो है स्टार्टिंग में fifty six thousand rupees per month in hand and plus allowances आपको मिलेगा। अलाउंसेस का जो ग्रेड होगा वो काफ़ी हाई लेवल का होगा, वो हम डिस्कस करेंगे इसमें। और वीडियो के लास्ट में जो है आपको तीन और नोटिफिकेशन इस स्क्रीन पे मिलेगा जो कि Finance से रिलेटेड होगा और जो है आपका बीटेक से रिलेटेड कैंडिडेट जो भी हैं वो भी अप्लाई कर सकते हैं और नॉर्मल ग्रेजुएट कैंडिडेट भी अप्लाई कर पाएंगे। तीन नोटिफिकेशन आपको मिलेगा और इसमें एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया है उड़ीसा पब्लिक सर्विस कमीशन में कि एटलीस्ट आपका, आपका जो है ग्रेजुएशन कंप्लीट होना चाहिए, राइट। तो चलिए देखते हैं इस नोटिफिकेशन में। उससे पहले मैं रिक्वेस्ट करूंगा, अगर आप ई education चैनल पर नए हो तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए, बेल आइकन बटन प्रेस कर दीजिए ताकि गवर्नमेंट जॉब से रिलेटेड नोटिफिकेशन आपको मिलते रहे। तो चलिए देखते हैं इस नोटिफिकेशन में क्विकली। ये देखिए उड़ीसा पब्लिक सर्विस कमीशन, इसमें वैकेंसी निकली हुई है और लास्ट डेट है आपका ग्यारह आपका जो है फरवरी, आपको रजिस्ट्रेशन करना है। टाइम काफ़ी है आपको फॉर्म फिलिंग करने के लिए। रजिस्ट्रेशन एटलीस्ट आप जो है ग्यारह फरवरी तक कर लीजिए और अट्ठारह फरवरी तक आप ऑनलाइन अप्लाई कर दीजिए, लास्ट डेट है, और पेमेंट कर दीजिए, राइट। अब देखिए इसमें डिपार्टमेंट वाइज जो है, जैसे कि आपका सिक्स पार्ट में बांटा गया है, ए ग्रेड और बी ग्रेड। ए ग्रेड में जो है तीन प्रोफाइल है, जिसमें कि एडमिनिस्ट्रेटिव सर्विस आता है जूनियर ब्रांच पे, और जो है fifty six thousand one hundred salary होगा in hand, plus twelfth level का ग्रेड पे जो है यहाँ पे आपको मिलेगा। और दूसरा जो है Odisha police services group A में आता है, जूनियर ब्रांच में, same salary structure same grade pay होगा। उसके बाद उड़ीसा Finance सर्विस ग्रुप, इसमें जो है जूनियर ब्रांच में होगा और सेम सैलरी स्ट्रक्चर होगा, राइट। अब देखिए ग्रुप बी में उड़ीसा कॉरपोरेट सर्विसेज है ना, तो इसमें जो है company recruitment, company inter corporation से रिलेटेड जो है आपका जीडी होगा, जिसमें आपकी सैलरी स्ट्रक्चर जो है चौवालीस हज़ार नौ सौ से ले नौ सौ से स्टार्टिंग होगा और ग्रेड पे जो है दस का है, टू पॉइंट डाउन हो गया इसमें। Orissa revenue services group B का जो है इसमें सैलरी स्ट्रक्चर सेम रहेगा। Orissa taxation and account services group B के लिए है, सैलरी स्ट्रक्चर सेम रहेगा। तो अब इसमें देख लेते हैं दोस्तों, जो है बाइफर्केशन किया गया है जिसमें कि आपका जो है पहला नंबर पे जैसे कि आपका एडमिनिस्ट्रेटिव सर्विस में टोटल नंबर ऑफ वैकेंसी जो थे आपके इसमें दिया गया है three one hundred one hundred thirty seven vacancy है, राइट, जो है आपका एडमिनिस्ट्रेटिव सर्विस के लिए है। दूसरा आपका हंड्रेड एंड फोर वैकेंसी है जो कि आपका पुलिस सर्विसेज से है। और तीसरा जो है आपका इसमें क्या था, तीसरा जो था वो देख लेते हैं। तीसरा था Orissa finance services. Orissa finance services में टोटल वैकेंसी है छः, आप देख सकते हैं यहाँ पे, राइट। यहाँ पे ब्रेकअप दिया गया है किसके लिए कितनी वैकेंसी है, जैसे कि एडमिनिस्ट्रेटिव के लिए जनरल के लिए सिक्सटी नाइन, ओबीसी के लिए पंद्रह, एससी के लिए बासठ, एसटी के लिए इकतीस और पीडब्ल्यूडी के लिए फाइव। तो ये टोटल एडमिनिस्ट्रेटिव के लिए था, राइट। एक सौ सैंतीस वैकेंसी दिया गया है, पुलिस के लिए एक सौ चार और आपका जो इसमें कॉरपोरेट के लिए है वो है आपका छः वैकेंसीज, राइट। यहाँ पे देखिए Finance के लिए छः वैकेंसी। उसके बाद जो है आपका नेक्स्ट फोर्थ में आठ वैकेंसी है आपका कॉरपोरेट सर्विसेज के लिए और चौहत्तर वैकेंसीज है आपका Revenue के लिए और तिरसठ वैकेंसी है Taxation एंड आपका Accountant के लिए, राइट। तो ये total number of vacancies three hundred four ninety two है, जिसमें वन हंड्रेड ट्वेंटी एट वैकेंसी जो है वीमेन के लिए स्पेशल रखा गया है, राइट। तो अब नेक्स्ट देखते हैं इसमें जो है आपका एज लिमिट। एज लिमिट इक्कीस से बत्तीस रखा गया मैक्सिमम, जिसमें कि एस सी एस टी और वीमेन कैंडिडेट के लिए जो है फाइव ईयर एक्स्ट्रा रखा गया है और ओबीसी कैंडिडेट के लिए थ्री ईयर एक्स्ट्रा रखा गया है। अब जो है इसमें एसेंशियल क्वालिफिकेशन देखें तो any graduate candidate can apply for this profile, right. Examination fee five hundred rupees है। एस सी एस टी कैंडिडेट जो भी है उनको कोई भी एग्जामिनेशन फ़ी नहीं लगेगा, राइट। अब जो है इसमें सिविल सर्विसेज जो है प्लान जो है एग्जामिनेशन का थ्री लेवल ऑफ एग्जामिनेशन होगा, प्री होगा, मैन होगा एंड आपका इंटरव्यू होगा, फिर जाके मेडिकल होंगे कुछ प्रोफाइल में, राइट। जैसे पुलिस डिपार्टमेंट में है जिसमें कि प्री पेपर होगा जनरल स्टडीज़ दो चार चार सौ नंबर का होगा, दो दो सौ नंबर का दो होगा, प्री ऑब्जेक्टिव टाइप क्वेश्चन होगा, मेंस में रिटर्न होगा और थर्ड में पर्सनालिटी टेस्ट एंड इंटरव्यू होगा, राइट। तो ये देखिए आपको अप्लाई करने के लिए W W dot O P S C dot gov dot in पे जाके आप अप्लाई करेंगे, राइट। और इसमें अगर कोई डाउट होता है तो you can contact on this number, या फिर आप मुझे कमेंट कर सकते हैं, मैं एज सुन एज आपको रिस्पॉन्स करूँगा, राइट। अब यहाँ पे देखिए आपका जो है लास्ट डेट रखा गया है आपका जो है ग्यारह फरवरी तक रजिस्ट्रेशन कीजिए और अट्ठाईस आपका फरवरी तक आप जो है सबमिट कर दीजिए, उसके बाद एक्सेप्ट नहीं किया जाएगा। और यहाँ पे देखिए सिलेबस दिया गया है, एग्जामिनेशन पैटर्न दिया गया है, चौदह सौ नंबर का पेपर होगा आपका। ये देखिए पेपर वन में यहाँ पे दिया गया है, आपको जो मैंने वेबसाइट बताया, यहाँ जाके आप जो है डायरेक्ट सिलेबस डाउनलोड कर सकते हैं या स्क्रीनशॉट ले सकते हैं ये, राइट। चौदह सौ नंबर का कंपलसरी पेपर यहाँ पे दिया गया है। उड़ीसा लैंग्वेज तीन सौ नंबर का, इंग्लिश तीन सौ नंबर का, इंग्लिश एसे दो सौ नंबर का, जनरल स्टडीज़ तीन सौ नंबर का, उसके बाद जनरल स्टडीज़ पार्ट टू तीन सौ नंबर का। तो उसी तरह बारह सौ नौ का जो है आपका ऑप्शनल पेपर जो है बारह सौ नंबर का होगा। उसके बाद personality test and interview shall be carry on. List of the option option subjects for the main examination ये दिया गया है। इन सब्जेक्ट्स में आप दे सकते हैं पेपर, राइट, मेन सब्जेक्ट में, राइट। सो दोस्तों इसमें एक और कंडीशन ये रखा गया है दोस्तों, इसमें उड़ीसा लैंग्वेज जो है आपको आप आपने अगर टेंथ या एट्थ में या ट्वेल्थ में एटलीस्ट एक सब्जेक्ट जो है आपने पास किया हो उड़ीसा, उड़िया लैंग्वेज, राइट, तभी आप अप्लाई कर सकते हैं। बोलना लिखना पढ़ना आना चाहिए। तो ये कंडीशन इसमें रखा गया है जहाँ की प्रॉब्लम क्रिएट हो जाएगा, बिकॉज जो है मोस्ट ऑफ द कैंडिडेट जो है एलिजिबल हैं, बट एक उड़िया लैंग्वेज के चलते वो क्वाली डिसक्वालीफाई हो जाएंगे, इसमें अप्लाई नहीं कर पाएंगे। तो अभी जो स्क्रीन पे तीन वीडियो दिख रहा है इसमें ज़रूर अप्लाई करें, क्योंकि ये पैन इंडिया बेसिस जॉब है, ये सेंट्रल गवर्नमेंट का जॉब है, right. So all the best for your selection process. अगर वीडियो पसंद आए तो लाइक कीजिए, दोस्तों के साथ शेयर कीजिए, ई education चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए और ये तीन जो वीडियो दिख रहे हैं इसको भी ज़रूर देखें दोस्तों। So all the best for your examination. अगर वीडियो पसंद आए तो लाइक कीजिए, दोस्तों के साथ शेयर कीजिए, ई education चैनल सब्सक्राइब करिए। Thank you दोस्तों।